हेलो गाईज, वेलकम टो माई चैनल लाइफ स्टाइल एंड होम कोगे मैं आज आपके लिए नूडल्स लेकर आई हूँ कि नूडल्स कैसे बनाते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं आप इस तरह का कोई भी नूडल्स लेकर आ सकते हैं अब मैं नूडल्स को उबालूँ के मैंने एक बरतर में पानी उबलने रख दिया है पानी में उबालाना शुरूर हो गई अब मैं इसमें तो पीसे जी नालस टालेही है और इसे हम अब उबालेंगे में मीडियम पर इसे उबालना है इस तरह से हमें हाई फ्लेम इसलिए नहीं करना है क्योंकि इसमें उफान आएगा और इसका पानी गे सकता है इसलिए में मीडियम फ्लेम पर इसे पकाना है और मैंने 8-10 सोया बड़ी एक कटोरी में पानी में भीगा कर र कि यह पका है या नहीं बिल्कुल पक चुका है में फ्लेम को बंद कर देंगे अब हम इस तरह की किसी भी छनी को ले करके उसमें नूडल डाल करके ठंडे पानी से अच्छी तरह से दो लेंगे इसको मैं अच्छी तरह से ठंडे पानी में धुल लिया तो बिल्कुल अब कर निकाल देंगे गए इस तरह से में दबादबा करहांथ से प्रेश करके इसका पानी निकाल देना है और मैंने नूडल माध नाले की थोड़ी से पत्ले कटे हुए ट्रमाटर एर थोड़ी ता है जिसमें मैं थोड़ी सी मौंफली डालकिंव कि मौंफली इसे बहुत इंचे टेस्ट आता है इस ने हम अच्ची तरह से भूनेंगे गोल्डन ब्राउन तक मुंफली को हम सबसे लास्ट मैड जो यह अच्छी तरह से भुन जाएगे तो हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे इस तरह से हम यह लो फ्लेम पर इसे भुनना है यह मुंफली हमारी भुन चुकी है अब अपनी सोया बड़ी फ्राई करेंगे इस तरह से और मैंने सोया बड़ी को भी अलग प्लेट में निकाल लिया है अब मैं थोड़ा से इसमें दो चमास तेल डालूंगी अब मैं पहले इसमें प्यास डालूंगी प्यास को एक मिनट तक अच्छी तरह से बुनूंगी प्यास जब भुन जाएगी अच्छी तरह से तब मैं इसमें पत्ता गोभी डालूंगी और अपत्ता गोभी को मैं थोड़ा से बुनना जादे हमें नहीं बुनना है इस तरह से हमें फ्लेम हाई रकना है हाई फ्लेम पर हमें सब कुछ बुनना है प्यास शिंबला में सब कुछ हमें जबाश अब्स डालूंगी ऑ Really so कि vallahi थोड़ी दिये तक आधा मीनिट तक बुलना है कि यह भुण गुभुण चुके हैं कुर्माओ में ले अच्टाक अच्टामाटर भी डाल दूगी। है हमें बस ठोड़ा सही पकाने में जहादा नहीं पकाए हम इसमें टॉमाटो सास आइप करऊंगी इसमें थोड़ा टॉमाटो साइ्ट डाल दूंगी अम इसमें चिली सास इसमें कए गदक्कन सोया सास आइप अ बाइन सबको तीनोंक अच्छी तरह से मिक्स करके अब मैं इसमें आधा चमज नमक डाल रही हूं इसको अच्छी तरह से मिक्स करके आधा मिनट पकाएंगे अब मैं इसमें आपको इसा भी मसाला डाल सकते हैं मैगी मसाला डाल सकते हैं पास्ता मसाला डाल सकते हैं इसमें मैंगी मसाला एड कर रही हूँ गर कि इस तरह से अच्छ से पकाना आप मझने सौया बसे डाल लगा कि इसे सूय यूमläast अच्छी तरह से मसालब मिक्स हो जाए अ मैं इसमें नूडल्स कर दूहूंगी इस तरह से तरह लालने के बाद हमें चारो तरफ से इस तरह से चलाना है और हमें हाई रखना है कि स्पैचुला लोंगे अर अच्छी तरस इस तरह से चलाँगे जिससे हमाई नूडल टूटे नहीं और अच्छी तरह से बन कर के तयार हो जाए है हमें हाई फ्लेम पर लगबग 1–2 मिनट इसे पकाना है कि देखिए हमारे नूडल्स बिल्कुल बनकर तयार हो चुके हैं तो इसको बनाना है ना बिल्कुल अहसान तो आज ही बनाईए खाईए और मुझे बताईए कि आपको ये रेस्पी कैसे लगी अगर आपको ये रेस्पी पसंद आती है तो मेरे चैनल को करें लाइक करें शेयर करें कॉमेंट करें थैंक्स फॉर वाचिंग अ